Hello friends, welcome to my channel, myself Rajkumar. Friends, आज जिस स्क्रिप्ट की हम बात करने जा रहे हैं R com. फ्रेंड्स, ऐसे तो मैंने आपको एक फाइनल कंक्लूजन और फाइनल डिसीजन दिया था इसमें इन्वेस्टमेंट ना करने का प्रीवियसली मेरे एक वीडियो में। आप चाहे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और R com जिस वीडियो के थंबनेल पे लिखा होगा आप उसको क्लिक करें और वॉच कर लें, क्योंकि अगर इसमें कुछ पॉजिटिव होने वाला है और कुछ इसमें ग्रोथ होने वाला है तो जब ये कभी अबव रुपीज़ टेन आ जाए या अबव रुपीज़ फिफ्टीन आ जाए, कंपनी में सब कुछ सिस्टमेटिक होने लग जाए, वर्किंग लेवल्स बढ़ने लग जाए, तब हम इसमें इन्वेस्टमेंट करने की सोचेंगे। क्योंकि ऐसा तो है नहीं कि ये इस लेवल से अपर बायर पैक चलता चला जाएगा और बायर पैक लगने के बाद फिर कभी इसका बायर पैक खुलेगा ही नहीं और हमें इन्वेस्टमेंट करने का मौका ही नहीं मिलेगा, और अगर मौका है तो अभी इस वक्त इसी लेवल पे, ऐसा कुछ नहीं सर। अगर आप इन्वेस्टमेंट करने की सोच रहे हैं तो पहले पहले तो मेरी सलाह यही है कि अभी इस पर इन्वेस्टमेंट ना किया जाए जब तक कि इसका लेवल अबव रुपीज़ टेन ना आ जाए। ये फाइनल कंक्लूजन मैंने आपको अपने प्रीवियस वीडियो में दिया था। लेकिन फिर भी कभी-कभी ऐसा होता है कि हमारे मन में कोई खटक सी रह जाती है कि यार अगर हमने ये दो रुपये पच्चीस पैसे के आसपास शेयर था, उस वक्त एक अप्रूव्ड बाइंग लेवल आया हुआ था, हमने क्यों नहीं खरीदा, हमने क्यों नहीं इन्वेस्टमेंट किया। तो फ्रेंड्स ऐसा है, इस लेवल पे भी हम ऐसा कर सकते हैं कि थाउजेंड शेयर या टू थाउजेंड शेयर पाँच हज़ार रुपये तक का इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। अगर हमें ऐसा लगता है कि पाँच हज़ार रुपये अगर लॉस भी हो जाए तो हमें कोई प्रॉब्लम ना हो, तो हम चाहें तो थोड़ा बहुत इन्वेस्टमेंट इस लेवल पे कर सकते हैं, क्योंकि ये भी एक अप्रूव्ड बाइंग लेवल है। अगर 2000 क्वांटिटी हम दो रुपये पच्चीस पैसे जो इस वक्त इसकी अप्रूव्ड बाइंग लेवल चल रही है इस पर इन्वेस्टमेंट करते हैं तो बेटर भी रहेगा, क्योंकि कभी-कभी थोड़ी बहुत रिस्क इस तरह के shares में लेनी चाहिए जिसके अंदर की रिस्क लेने में भविष्य में हो सकता है कि हमें एक अच्छा रिटर्न लेने का मौका मिले। क्योंकि फ्रेंड्स इसके आप असेट और डाटास को एनालाइज करेंगे तो आपको ऐसा नहीं लगेगा कि इसमें इन्वेस्टमेंट नहीं करना चाहिए। अभी भी अगर हम इसमें इन्वेस्टमेंट करते हैं और एक ऑपरेटर गेम भी हो जाता है तो ये चार पाँच छः रुपये सात रुपये तक वापस से कम बैक कर सकता है, आ सकता है, आपके इन्वेस्टमेंट को वापस दो तीन गुना बना सकता है अगर आप इस लेवल पे इन्वेस्टमेंट करते हैं। क्योंकि दो रुपये पच्चीस पैसे का लेवल बहुत ही अप्रोप्रिएट लेवल लगता है मुझे, क्योंकि पहले एक रुपये से नीचे चला करता था साठ सत्तर पैसे, और फिर उसके बाद में एक रुपये सत्तर पैसे, एक रुपये पचहत्तर पैसे आज के डेढ़ साल पहले घुमा करता था, फिर ये पाँच रुपये तक चला गया, फिर उसके बाद में वापस इसमें डाउनफॉल आया, अभी दो रुपये बीस पैसे, ये दो रुपये के आसपास है, दो रुपये पच्चीस पैसे, मतलब कि ये एक अपवर्ड बाइंग लेवल है, हम चाहे तो इसमें इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। और बिलो रुपीज़ टू जाने का चांस इसमें बहुत कम है, मुझे बहुत कम नज़र आता है। तो फ्रेंड्स एज ए रिस्क आप चाहे तो इसमें समझ लीजिए एक हमने कोई बर्थडे पार्टी सेलिब्रेट कर ली, या फिर कोई हमने इंजॉयमेंट कर ली, या हमने कोई मूवी देख ली, इस तरह का कोई एक्सपेंस आप सोच लीजिए कि हमने इसमें कर दिया और वही पैसा इसमें आप एज ए इन्वेस्टमेंट कर दीजिए। अगर इन्वेस्टमेंट आपका डाउन टू अर्थ जीरो भी हो जाता है तो आपको कोई फ़र्क ना पड़े। तो फ्रेंड्स आप चाहे तो इसमें इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, थाउजेंड क्वांटिटी या टू थाउजेंड की क्वांटिटी shares बाय करके आप इसमें इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं इस लोअर लेवल पे। और अगर ये शेयर बड़ा हो गया तो हज़ार दो हज़ार की क्वांटिटी भी आपको बहुत पैसा अर्न करने में आपकी बहुत हेल्प करेगी। तो फ्रेंड्स बने रहिए मेरे चैनल पे, मेरे साथ में कुछ इस तरह की बातें जानने के लिए, रिस्क भी और रिवॉर्ड की बातें करने के लिए। आप अपना जो भी रिस्क लेने का जो कैपेसिटी उसके अकॉर्डिंग ही आप काम करें। बताना मेरा काम था, मैंने बता दिया, रास्ते पे चलना आपका काम है, मंजिल तक पहुंचना आपका काम है। और इसके फंडामेंटल्स वर्किंग लेवल्स वगैरह ना देखें, अभी तो आप चाहे तो इन्वेस्टमेंट एक अप्रोप्रिएट बाइंग लेवल के हिसाब से कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स सब्सक्राइब कर लीजिए मेरे चैनल को अगर अप्रोप्रिएट बाइंग लेवल स्क्रिप्ट आपको जाननी हो इन्वेस्टमेंट करने के लिए। Thanks for watching, have a nice time.